भारत सरकार जल्द ही अक्टूबर से शुरू होने वाले अगले सीजन शुगर सीजन के लिए दो चरणों में शुगर export को मंजूरी दे सकती है। गौरतलब है कि दुनिया का सबसे बड़ा शुगर उत्पादक भारत अपने किसानों और उपभोक्ताओं के हितों के बीच संतुलन बनाने की कवायद कर रहा है और इसी कवायद के तहत जल्द ही शुगर export को मंजूरी मिल सकती है। बाजार जानकारों का कहना है कि भारत की तरफ से export को मंजूरी मिलने से शुगर की ग्लोबल price कम हो सकती है और पूरे एशिया में सप्लाई बढ़ सकती है। गौरतलब है कि भारत सरकार ने वर्तमान सीजन के लिए शुगर के export पर प्रतिबंध लगा रखा है। उधर national federation of cooperating sugar factories के मैनेजिंग डायरेक्टर का कहना है कि सरकार ने अगले शुगर सीजन के लिए कोटा तय करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। उन्होंने कहा है कि 2022-23 शुगर सीजन के लिए export पॉलिसी का ऐलान सितंबर में किया जा सकता है। गौरतलब है कि नया शुगर सीजन 1 अक्टूबर से शुरू होता है। भारत सरकार अगले सीजन के लिए 70 से 80 लाख टन शुगर export को मंजूरी दे सकती है, लेकिन पिछले साल के विपरीत इस साल export को मंजूरी दो चरणों में होगी। पहले चरण के तहत 40 से 50 लाख टन शुगर के निर्यात के export को मंजूरी दी जाएगी और बाकी बचे हिस्से की export की मंजूरी दूसरे चरण में होगी। गौरतलब है कि वर्तमान मार्केटिंग ईयर के लिए भारत सरकार ने शुगर का export एक दशमलव एक दो करोड़ टन पर सीमित कर रखा है। सरकार ने चीनी, चीनी मिलों द्वारा ग्लोबल मार्केट में रिकॉर्ड बिक्री करने के बाद चीनी की घरेलू कीमतों पर नकेल कसने के लिए इसके export पर कैप लगा दिया था। Bureau report, market times TV.